क्या संविधान से इंडिया नाम हट जाएगा? क्योंकि विपक्ष ऐसी आशंका जाहिर कर रहा है। हमारे साथ मौजूद हैं JDU के मुख्य राष्ट्रीय प्रवक्ता KC tyagi साहब। सर, आप लोगों को क्यों ऐसी आशंका है कि इंडिया नाम ही हटाने की कोशिश की जा रही सरकार के द्वारा?
राष्ट्रपति का के द्वारा जी ट्वेंटी के मेहमानों के लिए जो निमंत्रण पत्र प्रकाशित और प्रचारित हुआ है, उसमें इंडिया शब्द का जिक्र नहीं है। इंडिया हमारा या भाजपा के बीच का विवाद नहीं। संविधान सभा के निर्माण के दौरान, संविधान के निर्माण के दौरान डॉक्टर अंबेडकर की अध्यक्षता में जो कमेटी की बैठक चल रही थी, उसमें नाम निकल करके आया था, जिसमें पंडित कमलापति त्रिपाठी, हरि विष्णु कामत और सेठ गोविंदास जैसे प्रखर जो कानूनविद हैं वो मौजूद थे। वहाँ तय किया गया था इंडिया दैट इज़ भारत, राज्यों का संघ। हम ना भारत के हटाए जाने के विरुद्ध हैं, ना इंडिया के हटाए जाने के विरुद्ध हैं। जस का तस संविधान रहना चाहिए। संसद संविधान में हल्की फुल्की भी हेरा फेरी होती है तो हमको डराती है।
लेकिन सर, अभी तो जो है आधिकारिक तौर पर सरकार की तरफ से इस बात का कोई जिक्र ही नहीं किया गया है, तो आप लोगों को ये आशंका जो है क्यों लगने लगी है कि इंडिया नाम हटा दिया जाएगा? क्योंकि सरकार की तरफ से तो कुछ कहा ही नहीं गया अभी तक।
अब तक के पिछहत्तर साल के रिकॉर्ड हैं, राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री की तरफ से राष्ट्राध्यक्ष को, जो विदेश के लोग हैं, उनके निमंत्रण पत्र पर government of India, president of India, prime minister of India के नाम से ही निमंत्रण पत्र गए हैं। जब पिछहत्तर साल में पहली बार ये अपवाद हुआ है तो हमें शंका होनी बड़ी स्वाभाविक है।
लेकिन सर, बीजेपी के तमाम नेता हैं, मंत्री हैं, उनका तो ये भी कहना है कि एक तो संविधान जिसका आप जिक्र कर रहे हैं उसके अनुच्छेद एक का शायद वो जिक्र किया जा रहा है कि इंडिया डैट इज भारत, साफ तौर पर लिखा हुआ है कि डैट इज भारत, तो ऐसे में तो वहां पर संविधान में ही उस बात का जिक्र है, तो उस पर किसी को आपत्ति क्या हो सकती है?
आपत्ति भारतीय जनता पार्टी की सरकार को है, जिसने इंडिया दैट इज भारत में से इंडिया हटा करके निमंत्रण से, हमें भारत के निमंत्रण पर भी कोई ऐतराज नहीं है, लेकिन ये होना चाहिए इंडिया दैट इज भारत. क्योंकि निमंत्रण पत्र जाने की परंपरा का पहली बार डायलिट हुआ है, इसलिए हमारे कान खड़े हुए हैं।
सर, बीजेपी के जो नेता ये भी कह रहे हैं कि संविधान जब सभा हुई थी उस दौरान भी जो है कई लोगों ने कहा था कि इंडिया तो आना ही नहीं चाहिए, तो अगर जो है मोदी जी उसी ओर आगे बढ़ रहे हैं, भारत का जो इतिहास रहा है, तो फिर उसमें जो है आप लोगों को ऐसी आशंका क्यों है, या अगर वो किया भी जा रहा है तो उस पर ऐतराज क्यों है?
मैं भारतीय जनता पार्टी के किसी भी नेता से बहस करने के लिए तैयार हूं जो संविधान सभा में बहस हुई थी और जिसमें स्पष्ट उल्लेख था वहां पर कि लोगों ने विरोध भी किया था, लोगों ने समर्थन भी किया था। डॉक्टर अंबेडकर ने आधा घंटे का समय दिया कि मैं और अधिक समय इस पर बर्बाद नहीं करूंगा। तो कमलित, मैंने बताया आपको, त्रिपाठी जी भी थे, हरिविष्णु कामत भी थे और सेठ गोविंद दास थे। बहुत सारे लोग चाहते थे कि भारत ही रहना चाहिए, बहुत सारे लोग चाहते थे इंडिया दैट इज भारत रहना चाहिए। अल्टीमेटली कमलापति त्रिपाठी जी के <clears throat> मीडिएशन के बाद ये तय हुआ इंडिया दैट इज भारत। किसी को भारत पे ऐतराज नहीं है, लेकिन इंक्लूजन इंडिया का भी गलत है, चूंकि ये प्रिम्बल में लिखा हुआ शब्द है और प्रिम्बल में अगर हेराफेरी होती है तो हमारे कान खड़े होने स्वाभाविक।
लेकिन सर, बीजेपी के नेता तो ये भी कह रहे हैं, हालांकि फिर मैं तो कह रहा हूं कि आधिकारिक तौर पर जानकारी नहीं आई है, लेकिन बीजेपी के नेता तो ये भी कह रहे हैं कि इंडिया शब्द दिया किसने, अंग्रेजों ने, तो हम उसको जो है क्यों ढोएं, जब भारत तो आज से नहीं हजारों सालों से भारत आपको जो है कई ग्रंथों में मिल जाएगा ना।
हम संविधान को सबसे ऑथेंटिक अपना ग्रंथ मानते हैं। ये हमारे आज़ादी के जो दीवाने परवाने थे उनके द्वारा निर्मित संविधान है और इसमें जनसंघ और भारतीय जनता पार्टी के जो सबसे बड़े पूर्वज थे डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी भी उस सभा में मौजूद थे। तो ऐसा कहकर के भारतीय जनता पार्टी के नेता क्या अपने लीडर के प्रति भी अनादर व्यक्त करना चाहते हैं?
यानी साफ तौर पर संविधान में जिस चीज का जिक्र है आखिर उसमें बदलाव करने की इच्छा भी अगर हो रही है, चर्चा भी हो रही है, तो क्यों हो रही है? और रही बात भारत और इंडिया की, तो संविधान में इंडिया डेट इज भारत लिखा हुआ है और संविधान सभा में वो जो है उस पर चर्चा हो चुकी है, तो आखिर उसको बदलने की बात क्यों हो रही है? और ये आशंका इस वजह से व्यक्त कर रहा है विपक्ष क्योंकि देश के महा महामहिम के नाम से जो इनविटेशन गया है या प्रधानमंत्री का जो का जो एक लेटर सामने आया है, उसमें साफ तौर पर प्राइम मिनिस्टर ऑफ भारत लिखा हुआ है, प्रेसिडेंट ऑफ भारत लिखा हुआ है, और इस वजह से अब विपक्ष आशंका जाहिर कर रहा है कि बीजेपी सरकार संविधान में छेड़छाड़ की तैयारी कर रही है और इंडिया शब्द को हटाने की ये एक कोशिश है। सहयोगी कैमरा पर्सन मनोज कुमार के साथ अंकित गुप्ता, ABP न्यूज़, दिल्ली।